जिल्चिलाती धूब सडकों पर पसरा सननाटा लू के थपेडे ये तस्वीरे साफ दिखाती हैं कि कैसे कोडर्मा का टेमपरिचर इन दिनों अपने चरम पर है 9 बजते ही यहां का तापमान बढ़कर 38-49 डिगरी हो जाता है जो दिन चर्णने के साथ 43-45 डिगरी तक हो जाता है लू के थपेडे सुबे से ही चलने लगते हैं जिससे लोगों का घर से निकलना मुहाल हो जाता है सडकों पर सननाटा पसरा रहता है लोग जरूरी काम से बाहर निकल भी रहे हैं तो चहरे को ढख कर ताकि लू न लगे देखिए कैसे लोग मूँ ढख कर सूरज का सामना कर रहे हैं इस्थानिये बताते हैं कि उन्होंने ऐसी गर्मी पहले कभी नहीं देखी बहुत जोड़ी काम था और ये विशन गर्मी में जान जिमन बहुत थी बेस्त है हमारी गाउं का एक पंचाथ था लोकल पंचाथ बहवार नाले में अब जीना दुस्वार होके बंदू वहीं इलाखे के मुखिया बताते हैं कि गर्मी के कारण घर से निकलना मुश्किल हो गया है जरूरी काम से ही लोग घर से निकल रहे हैं कि हिससा के त्शलाज का राया बहुत ये चींदिलाती गर्मी है बहुत क्या पर है और खावा में एक जम लहर ऐसा है कि लोग निकलने पा रहे हैं दिल में यहां तापमान बहुत अधिक होने से शेहर के डॉक्टर ने बताया है कि लोगों को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए और करना चाहिए और करना चाहिए और पानी में कोई तरह कमी नहीं करना चाहिए चलचलाने वाली धूप और गर्मी से लोग बेहाल है और इस उमीद में है कि उन्हें गर्मी से जल्द राहत मिले विस्वजीत कुंदन को डर्मा बिहार तक करना चाहिए और करना चाहिए और करना चाहिए करना चाहिए करना चाहिए करना चाहिए करना चाहिए